नमश्कार एवरीवन वेलकम बैक टू चैनल तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसी पांच टोन के बारे में जिसे आप अपने लाइब प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं तो आएए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ एंजानते हैं हमारी सबसे पहली टोन के बारे में तो यहाँ पर जो हमारी सबसे पहली और कॉमन टोन है वह स्ट्रिंग्स की टोन आप म्यूजिक में तो प्ले करते हैं इस साथ बैकिंग और यहाँ पर यूज कर सकते हैं कुछ इस तरह से तो यहाँ पर आपने देखा किस तरह से मैंने कोड़़् यहाँ पर प्रेस करके रखें स्ट्रिंग्स की टोन पर तो श्ट्रिंग्स का जो टोन है वो काफी कॉमन टोन है नॉर्मली आप live show वगेरा में string का tone यहाँ पर use कर सकते हैं coding वगेरा देने के लिए इसी के साथ strings के साथ आप chorus भी use कर सकते हैं अगर आप चाहे तो कई बार coding देने के लिए तो strings, chorus को हम एक category में आपर count करेंगे बढ़ते हमारी next tone की तरफ तो यहाँ पर जो हमारी second tone है वो है vibrophone की tone तो basically vibrophone की tone को भी आप यहाँ पर coding देने के लिए use कर सकते हैं जैसे normally जो devotional songs वगेरा folk songs वगेरा रहते हैं उसमें आप यहाँ पर vibrophone का use कर सकते हैं backing coding देने के लिए कुछ इस तरह से तो एक तो यह pattern हो गई जिसमें आप code play कर रहे हैं साथी साथ एक दूसरी variation भी आप try कर सकते हैं जब कोई song चल रहा है और आपको coding देना है तो कुछ इस तरह से आप back end से भी coding दे सकते हैं तो यहाँ पर आप vibrophone की tone को कुछ इस तरह से use कर सकते हैं coding देने के लिए बढ़ते हैं हमारी next tone की तरफ तो यहाँ पर जो हमारी third tone है वो है piano की tone तो basically piano की tone अगर आपको जैसे acoustic songs वगईरा play कर रहे है Bollywood के songs प्ले कर रहे हैं unplugged songs वगईरा play कर रहे हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर piano की tone को consider कर सकते हैं coding वगईरा देने के लिए हुग है लगई verses तो कुछ इस तरह से आप यहां पर जो हमारी पियानो की टोन है, साथ ही साथ आपने नोटिस किया होगा कि पियानो की टोन के साथ हमने थोड़ा सा स्ट्रिंग्स यहां पर डाला हुआ है, तो पियानो प्रस ट्रिंग्स की टोन आप यहां पर कंसिडर कर सकते हैं, इस तरह से पैटन दे सकते हैं पीछे की song का जो भी lead part चल रहा है उसमें पीछे की तरफ आप इस तरह से pattern continue कर सकते हैं पियानो की tone से, बढ़ते हैं हमारी next tone की तरफ, तो यहाँ पर जो हमारी next tone है वो है guitar की tone, so basically आप इसमें bass guitar consider कर लीजे या फिर acoustic guitar consider कर लीजे, मैं आपको यहाँ पर bass guitar क की tone बतारों जिसमें proper bass का tone है वो आपको left hand side यहाँ पर सुनने मिल जाएगा, तो make sure करिए आप इस video को you know headsets लगा कर सुनने ताकि आप यह जो bass का tone है आप clear समझ पाएं तो यह आपने देखा, यहाँ पर यह जो bass का tone में ने play किया है इस तरह से आप कुछ जो songs रहते हैं उसमें आप इस तरह से bass भी दे सकते हैं, bass के साथ आप coding भी दे सकते हैं कुछ इस तरह से तो इसी तरह से जो acoustic guitar होता है उसे भी यूज कर सकते हैं, नौर्मली जैसा मैंने भी आपको piano का tone बता है तो उसी तरह से variation play करने के लिए आप guitar की tone में bass guitar and acoustic guitar दोनों को consider कर सकते हैं, बढ़ते हैं हमारी next tone की तरफ तो यहाँ पर जो हमारी next tone है, वो है warmpad की tone या फिर आप mix tone बोल दीजिए, stack heaven वगएरा, fantasy की tone, mix tone आप यहाँ पर use कर सकते हैं, जिसमें आप कोई भी song में, किसी भी music के part में, lead वगएरा में, आप यहाँ पर singer के साथ इसे backing के लिए coding देने के लिए use कर सकते हैं, कुछ इस तर तो बस इस वीडियो में इतना ही, इस वीडियो में हमने देखी कुछ ऐसी 5 best tone जिसे आप अपने live program वगएरा में back end में codings देने के लिए यहाँ पर use कर सकते हैं, तो अगर आपको यह वीडियो और यह सारे tones पसंद आयो, तो आप वीडियो को like जहूर से करिएगा, share करिएग ना मत भूलेगा, thank you for watching, stay tuned.